So the question 5 we have is, in a classroom four friends are seated at the points A, B, C and D as shown in figure. Like हमसे कहा गया कि ये जो चार फ्रेंड्स हैं ये क्लासरूम में कुछ इस तरह से बैठे हैं, like A, B, C and D points पर। अब ये चीज़ है कि जो इस क्लासरूम में एक स्टूडेंट है दैट इज़ चमेली, उसने कुछ मिनट्स तक क्लास में वॉक करके ऑब्जर्व करा एंड पूछा गया उससे कि क्या ये जो चारों स्टूडेंट्स बैठे हैं वो एक स्क्वायर में बैठे हैं या नहीं है, मतलब ये जो चारों स्टूडेंट्स बैठे हैं वो एक बैठ के एक स्क्वायर फॉर्म कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। सो, इसे हमें अपने अकॉर्डिंग डिटरमाइन करना है, लेकिन डिटरमाइन किसके अकॉर्डिंग करना है, किसकी हेल्प से करना है, डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज़ करके। सो, अगर हम ये चेक करना चाह रहे हैं कि ये जो चारों स्टूडेंट्स बैठे हैं ये एक स्क्वायर में बैठे हैं या नहीं है, सो, इसके लिए हमें यहाँ पर डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज़ करना होगा, क्योंकि हमें कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। लाइक अगर हमारे पास स्क्वायर है, स्क्वायर में क्या होता है, स्क्वायर में दो चीज़ें होती हैं, एक तो जो चारों साइड्स होती हैं वो तो होती हैं इक्वल, यानी कि एक तरह से पहले तो हमें ये शो करना होगा कि जो ए बी है वो इक्वल है बी सी के, बी सी इक्वल है सी ए सी डी के एंड ये इक्वल है डी ए के। ये चीज़ पहले हमें शो करनी होगी। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ एक स्क्वायर के लिए क्या होती है कि स्क्वायर के जो दोनों डायगोनल्स होते हैं, जो दो डायगोनल्स होते हैं यहाँ पर स्क्वायर में, वो दोनों भी इक्वल होते हैं। उन दोनों के इक्वल होने से क्या होता है कि एक तरह से ये 90 डिग्री का एंगल बनता है। सो हम कह सकते हैं एक स्क्वायर में जो डायगोनल्स होते हैं, लाइक यहाँ पर दो डायगोनल्स फॉर्म होंगे ए सी एंड बी डी, ये तो हमारा ये हो गया ए सी एंड जो हमने पहले बनाया था ये हो जाएगा बी डी। सो ये दोनों डायगोनल्स भी हमें एक तरह से इक्वल प्रूफ करने होंगे। So we have to prove A C equal B D. So अगर हम इस टाइप से प्रूफ कर देते हैं कि ए सी और बी डी भी इक्वल है एंड चारों साइड्स भी इक्वल है, तो ये हो जाएगा एक स्क्वायर। हम इक्वल कैसे पुट करेंगे, हम यूज़ करेंगे यहाँ पर डिस्टेंस फॉर्मूला। डिस्टेंस फॉर्मूला आपने अब तक देख लिया, आपको याद हो चुका है वो क्या है, that is X one minus X two का होल स्क्वायर। हमने कुछ टॉपिक्स में ये भी देखा था स्टार्टिंग में इस फॉर्मूले को कैसे निकाला जाता है, कैसे फाइंड आउट किया जाता है। नेक्स्ट ये फॉर्मूला होता है X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। सो जब आप इस फॉर्मूले का यूज़ करके ये सारी वैल्यूज़ फाइंड करेंगे तो आप ये देखेंगे कि जो आपका ए बी आता है, यहाँ से ए बी जो आपका कैलकुलेट होके आएगा वो आएगा रूट एटीन और ये चारों के इक्वल होगा। ये जो रूट एटीन आएगा वो बी सी के भी इक्वल होगा, सी डी के भी इक्वल होगा एंड डी ए के भी इक्वल होगा। सेम इसी तरह से जब आप वैल्यूज़ पुट करेंगे तो वहाँ पर आप ए सी और बी डी कैलकुलेट करेंगे तो वहाँ पर जो आएगा वो आएगा सिक्स यूनिट्स। अब एक बार बात कर लेते हैं कि आप ये वैल्यूज़ कैसे पुट करेंगे। आप डायरेक्ट इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं, इसमें कोई ये नहीं है कि बार बार इनकी कैलकुलेशन ही करें। सो, आपको यहाँ पर खुद तो कैलकुलेशन करनी होगी। देख लेते हैं कि पॉइंट्स क्या क्या होंगे। लाइक like, यहाँ पर ए के जो पॉइंट्स होंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर होंगे थ्री कॉमा फोर। बी के जो पॉइंट्स और we can say coordinates होंगे वो यहाँ पर होंगे six comma seven. Next C के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे यहाँ पर होंगे वो nine comma four. And last D के जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वो होंगे सिक्स कॉमा वन। सो आप इस according x one y one put करके ये सारे डिस्टेंसेस कैलकुलेट कर सकते हैं एंड डिस्टेंसेस कैलकुलेट करने के बाद ये कुछ वैल्यूज़ आपके पास आएंगी जिससे कि ये डिटरमाइन हो जाएगा कि ये एक स्क्वायर है।